नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Neeraj Kumar और एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज मैं एक ऐसा नोटिफिकेशन लेके आया हूँ जो न्यू स्टूडेंट के लिए, मतलब कि सेमेस्टर वन के लिए है। चलिए, आपका नोटिफिकेशन आप बहुत दिन से इंतजार कर रहे थे कि आपका एग्जाम कैसे होगा, उसका नोटिफिकेशन निकल चुका है और ये बारह तारीख से आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ये जो बारह है अप्रैल, आपका एग्ज़ाम उस समय से स्टार्ट होगा, मतलब कि एक दिन का एग्ज़ाम नहीं है आपका, आपका एग्ज़ाम एक्सटीड कर दिया गया है। थोड़ा सा कोविड नाइन्टीन के चक्कर में आप लोग का ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, तो आपका जो वेबसाइट है वहाँ पे क्वेश्चन बारह तारीख को अपलोड कर दिया जाएगा। वहाँ से आपको डाउनलोड करना है, सिंपली वहाँ से डाउनलोड करना है। मैं बताऊँगा अभी प्रोसेस, फुल प्रोसेस बताऊँगा, कहाँ से डाउनलोड होगा, कहाँ से अपलोड होगा और कैसे देना है, आपको फुल प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ। तो अंत तक वीडियो में बने रहिएगा और जो नए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को भी बजा लीजिए, क्योंकि जितने भी नोटिफिकेशन होगी मारवाड़ी कॉलेज के आपको यहाँ पर मिलते रहेंगी। तो अभी मैं बात कर रहा था कि जैसे कि आपका जो क्वेश्चन जो है मारवाड़ी कॉलेज के साइट पे अपलोड होगा बारह को, बारह अप्रैल को, और आपको एग्ज़ाम लिखना है। लिख करके क्या करना है, क्वेश्चन जैसे डाउनलोड हो गया उसको पेपर में लिखना है। पेपर याद रखिएगा, ज़्यादा पाँच से ज़्यादा पेपर नहीं होना चाहिए, पाँच पेज से ज़्यादा पेपर नहीं होना चाहिए, पाँच तक में ही आपको करना है। उसके बाद उसको फ़ोटो खींचना है, फ़ोटो खींचने के बाद उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करना है। कैसे करना है अभी मैं बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए आप। पीडीएफ में कन्वर्ट कीजिएगा पीडीएफ, और उसमें एक बार और ध्यान रख देना है कि उसमें पीडीएफ जो आप लोग बनाइएगा तीन एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जो पीडीएफ बनेगा वो तीन एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और वो अच्छा से क्लियरली विजिबल हो और रीडेबल हो। ये हो गया दूसरा। और तीसरा बात कि उसको जैसे बना लिए उसको फिर अपलोड करना है। आपको अपलोड कहाँ से करना है मैं वो भी बताऊंगा आपको, कहाँ से क्वेश्चन डाउनलोड करना है, कहाँ से अपलोड करना है, सारा मैं डिटेल अभी आपको बताऊंगा। और जो नोटिस निकल कर आया है मैं एक एक पॉइंट को अभी आपको क्लियर करूंगा कि नोटिस का कहने का मतलब अभी क्या बताया गया है। और जैसे कि आप जानते हैं अपलोड करने का है, अपलोड भी करने का उसमें फिर सबसे ज़्यादा ध्यान आपको उसी में देना है, क्योंकि उसमें गलत फाइल आपको अपलोड नहीं करना है। पिछले बार की जो रिपोर्ट है स्टूडेंट का कि सबसे ज़्यादा गलत फाइल अपलोड हो जाती थी, तो इसमें इस बार आपको चेक कर लेना है। अभी मैं बताऊंगा कि किस तरह से आप सिंपली चेक कर सकते हैं कि सही फाइल है या गलत फाइल है, उसके बाद ही आप लोग अपलोड करना है। तो चलिए मेरे दोस्त दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब और जरूर करें और स्टूडेंट तक पहुंचाएं। मैं बता दूं ये स्टूडेंट जो ये नोटिफिकेशन अभी एग्जाम हो रहा है वो सेमेस्टर वन के लिए ही हो रही है। जो नोटिफिकेशन निकल के आई वो सेमेस्टर वन के लिए हो रही है। अगर आपका बैकलॉग है, जो पुराने स्टूडेंट है जो बैकलॉग लग चुका है, पीजी में हो या यूजी में हो, और आप सेमेस्टर वन के एग्जाम में बैक हैं या ईयर बैक हो या कोई भी बैक हो, तो आपको भी एग्जामिनेशन इसी में देना है, इसी में एग्जामिनेशन देना है। और लास्ट डेट ऑफ अपलोड, मतलब कि क्वेश्चन को अपलोड करना है, अपलोड आप लोग तो डाउनलोड कर लीजिएगा बारह को, लेकिन अपलोड कब करना है वो बीस से पहले करना है, बीस के बाद अपलोड नहीं होगा। इस डेट को याद रखिएगा। और चलिए मैं आगे वीडियो में बढ़ता हूँ और आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ क्या से क्या करना है।
तो चलिए दोस्तों देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो मारवाड़ी कॉलेज में निकल कर आई है सेमेस्टर वन के लिए, और जो बैकलॉग स्टूडेंट है उनके लिए भी है दोनों। तो यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि पेंडेमिक, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण ऑनलाइन हो रही है। तो जो official website है W W W dot Marwari college Ranchi dot A C dot in, उस पर आपको आना है। और पहला पॉइंट में आपको क्या क्या बताया गया है कि देखिए, the question will be available on the student login dashboard of the college website. Student can download the question paper on the respective subject paper. मतलब कि जो आपका लॉगिन कीजिएगा वहाँ से आपको डाउनलोड करने का, डैशबोर्ड से डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। मैं बताऊंगा अभी डाउनलोड कहाँ से होगा। Student are directed to login the login and dashboard, मतलब कि आपको जो बताया गया डैशबोर्ड में आपको लॉगिन करना है। और कैसे लॉगिन करना है उसके लिए क्या क्या मांगेगा, उसके लिए मांगेगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और date of birth, date of birth मांगेगा। और उसमें एक न्यू है, न्यू मतलब कि क्रिएट न्यू आईडी आएगा, उसमें आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद फिर आगे आते हैं थर्ड में कि आपको बताया गया है कि इसमें आपको जो Answer लिखना है वो अपना अपना हैंड राइटिंग में ही लिखना है, अपना हैंड राइटिंग में ही लिखना है। एंड जो क्वेश्चन क्वेश्चन जो का Answer जो लिखिएगा वो पाँच पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पाँच पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आप फोटोकॉपी जो होता है उसमें लिख सकते हैं, जेरोक्स पेपर जो होता है उसमें लिख सकते हैं, या कॉपी फ्रॉम अंदर मटेरियल मतलब कि कोई भी अपना कॉपी जो है आपका उसका प्लेन पेपर उसमें लिख सकते हैं, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया गया है। प्लेन पेपर या रूलिंग पेपर किसी में भी लिख सकते हैं। आ, वहीं पर चौथा इंस्ट्रक्शन में दिया गया है कि student are directed to write the examination, मतलब कि ऊपर में आपको क्या क्या लिखना है वो मैं अभी आपका चौथा नंबर का डेमोन्स्ट्रेट करके बता दूंगा कि ऊपर में क्या क्या लिखना है, अभी मैं दिखा दूंगा आपको। आ, उसके बाद देखिए क्या है कि student are directed to convert their answer sheet in PDF, मतलब कि जो आप Answer लिखोगे उसको पीडीएफ में बनाना है। पीडीएफ में बनाने के बाद ध्यान ये रखना है कि उसका जो पीडीएफ क्वालिटी है वो अच्छी होनी चाहिए, वो पढ़ने लायक होनी चाहिए। और थर्ड थिंग ये चीज़ कि तीन एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर तीन एमबी से ज़्यादा है तो वो अपलोड नहीं होगा। अपलोड नहीं हो रहा है मतलब समझ जाइए आपका तीन तीन एमबी से ज़्यादा है, उसको आप अच्छा से तीन एमबी में ही कन्वर्ट कीजिएगा। उसके बाद बताया गया कि ब्राउजिंग मतलब कि अपलोड करने का प्रोसेस बताया गया है। अपलोड करने का प्रोसेस क्या है कि आपको फिर से वहीं से लॉगिन कर लॉगिन करना, मैं अभी फिर डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा आपको। लॉगिन करना है, डैशबोर्ड में जाना है, अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद मेन ध्यान आपको इसमें देना है कि सेव इन ड्राफ्ट करना है। डायरेक्टली आपको सेंड टू फैकल्टी नहीं करना है। अगर सेंड कर देते हैं, अगर गलत पीडीएफ आता है तो फिर बाद में वो मतलब कि एडिट नहीं हो पाएगा। इसलिए आपको क्या करना है, पहले सेव इन ड्राफ्ट करना है, बाद में आपको सेंड टू फैकल्टी करना है चेक करने के बाद। वहीं उसके बाद आपको क्या क्या बताया गया है कि student are strictly directed no any modification can be done after checking sending and clicking on the send to faculty, मतलब फैकल्टी को जैसे आप सेंड कर देंगे उसके बाद आपका Answer में कोई भी एडिट नहीं हो सकता है या पीडीएफ अपलोड नहीं हो सकता है। उसके बाद क्या बताया गया, answer sheet in PDF will must be in portrait mode, मतलब कि आपका जो है पोर्ट्रेट मोड में होना चाहिए, लैंडस्केप मोड में नहीं एप्लीकेबल होगा, मतलब कि आप जो तिरछा करके लेते हैं फ़ोटो वो नहीं चलेगा। आपको क्या करना है, मतलब कि लैंडस्केप, अब लैंडस्केप क्या होता है, नीचे पेपर रख दीजिएगा, ऊपर से एकदम आप जैसे क्लिक कीजिएगा, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे क्लिक करना है, वो भी मैं अभी आपको बता दूंगा। उसके बाद क्या बताया गया है कि इसका जो लास्ट डेट है, लास्ट डेट आपका 20 अप्रैल 2021 है, 20 अप्रैल 2021। इसके बाद आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इसके बाद जो नोटिफिकेशन निकल के आया है इसमें स्टेप भी बताया गया है, यही स्टेप मैं अभी डेमोस्ट्रेट करके आपको बताऊंगा, कॉलेज में लॉगिन में लॉगिन करके बताऊंगा कैसे होता है। आ, तो आपको यहाँ पे यहाँ से आप देख सकते हैं, अच्छा से पढ़ सकते हैं। अगर नहीं समझ में आ रहा है मैं डेमोस्ट्रेट करके अभी बता रहा हूँ, अंत तक वीडियो में आप बने रहिए। दोस्तों आपको लिखना क्या क्या है, जैसे कि ये पेपर मैंने ले लिया, कोई भी पेपर आपको लेना है, रूल्ड भी चलेगा या प्लेन पेपर कोई भी चलेगा। तो इसमें आपको लिखना क्या क्या है, सबसे पहले ऊपर में लिखना है एग्ज़ाम रोल नंबर जो आपको मिल चुका है, रजिस्ट्रेशन नंबर वो भी मिल चुका है आपको, सब्जेक्ट कौन सा सब्जेक्ट है आपका, पेपर नंबर मतलब उसका पेपर कोड क्या है उसको लिखना है, पेपर नंबर जैसे C C zero one, C C zero two होती है उस तरह के, मतलब कि पेपर जो कोड है उसको डालना है। फिर आपको डेट लिखना है और उसके बाद पेज नंबर, और जो पेज नंबर आप लिखिएगा वो हर पेज में मेंशन होना चाहिए, page number one two three four five, five से ज़्यादा आपको यूज नहीं करना है। ये हो गया। और खींचना कैसे है, जैसे कि बहुत सारा स्टूडेंट है कि जैसे मैं कैमरा ऑन किया हूँ अभी, ऐसे करके खींचते हैं, लेकिन ये नहीं चलेगा। आपको लैंडस्केप मतलब इसको एकदम वर्टिकली, एकदम जैसे देखिए सीधा लैंड में लैंड का दिख रहा है उसी तरह से एकदम सीधा ऊपर पेपर है तो इसके ऊपर साइड में आपको सीधा करके लेना है। ये आपका हो गया फ़ोटो खींचने करके और लिखने के ऊपर में क्या लिखना है एग्जाम का पेपर पहले वो बताएं। अब मैं आपको डेमोस्ट्रेट करूंगा कि कैसे आप लोग लॉगिन करना है, क्या करना है। तो कोई भी ब्राउज़र में जाइएगा, उसमें आपको सर्च करना है W W W dot Marwari college Ranchi dot A C dot in. अब जैसे आ जाइएगा इसमें देखिए ऑप्शन दिया हुआ है मारवाड़ी कॉलेज रांची, आप ऑफिशियल साइट में जा सकते हैं, नहीं तो फिर आपको स्टूडेंट लॉगिन वहाँ पे डायरेक्टली दिख रहा था उसमें जा सकते हैं। आपको क्या करना है, इसमें डायरेक्टली कुछ सिंपली करना है करना है डायरेक्टली स्टूडेंट लॉगिन में आना है। जैसे आप स्टूडेंट लॉगिन में आइएगा, आप देखिए यहाँ पर मतलब कि एक है देखिए न्यू यूजर, न्यू यूजर में आपको कुछ भी नहीं करना है, न्यू यूजर में कुछ भी नहीं करना है। आपको क्या करना है, एग्जिस्टिंग यूजर में करना है। तो इसमें क्या क्या मांगा है, रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा है, पासवर्ड मांगा है, सिक्योरिटी मांगा है। मैं अभी लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। आपको क्या करना है, इसमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, फिर यहाँ पर पासवर्ड डालना है या सिक्योरिटी कोड डालना है। जैसे ही आप लॉगिन कर लीजिएगा, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद आपका जैसे लॉगिन हो जाएगा, देखिए आपका यह डैशबोर्ड खुल जाएगा। ये आपका डैशबोर्ड, आपका डिटेल इसमें खुल जाएगा, ठीक है। अब जैसे आप इसमें आइएगा, उसके बाद यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड में जो मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, जो ग्रीन कलर का दिख रहा है न्यू असाइनमेंट जो दिया हुआ है, डैशबोर्ड यहाँ पर दिया हुआ है। उसके बाद न्यू, न्यू में असाइनमेंट, असाइनमेंट में जैसे आइएगा, देखिए यहाँ पर आपका ऑप्शन आ रहा है download assignment and upload assignment.
डाउनलोड असाइनमेंट का ऑप्शन आ रहा है, अपलोड असाइनमेंट का ऑप्शन आ रहा है। तो आपको क्या करना है, क्वेश्चन डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड असाइनमेंट में क्लिक करना है। जैसे आप क्वेश्चन मतलब कि डाउनलोड असाइनमेंट में क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर अभी तो आ रहा है डाउनलोड असाइनमेंट में नो रिकॉर्ड। बारह तारीख से आपका यहाँ पे क्वेश्चन आएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा क्वेश्चन को और बनाइएगा। बनाने के बाद पीडीएफ में अपलोड कन्वर्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आया देखिए अपलोड असाइनमेंट, ये इसमें अपलोड असाइनमेंट में जैसे आइएगा, आपको मैंने अभी बताया कि अपलोड असाइनमेंट मतलब कि बनाने के बाद Answer को अपलोड असाइनमेंट में जाइएगा। यहाँ पर आपको पेपर कोड सेलेक्ट करना है। जैसे यहाँ क्लिक कीजिएगा, जो पेपर आपका है सी सी जीरो वन या सी सी जीरो टू, वो आपको सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिए असाइनमेंट है, असाइनमेंट क्या कीजिएगा, आप इसको क्लिक कीजिएगा तो आपका इंटरनल फाइल खुल जाएगा। पीडीएफ का जो नाम लिख के रखे हैं आप, उसको पीडीएफ को क्लिक कीजिएगा, पीडीएफ यहाँ पे अपलोड होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सेव इन ड्राफ्ट करना है। जैसे ही सेव इन ड्राफ्ट कीजिएगा आप, सेव इन ड्राफ्ट करने के बाद आपको फिर यहीं पर आने के बाद असाइनमेंट में ही आने के बाद आपको दिखेगा कि मैनेज, मैनेज आपको करना है। कहाँ से मैनेज करना है, आपको व्यू करना है कि जो असाइनमेंट आप भेज रहे हैं वो आप ही का है, क्लियर है, वो आपको देखना है, ठीक है। अब जैसे आप देख लीजिएगा मैनेज में देख लीजिएगा, उसके बाद देख लीजिएगा पीडीएफ में क्लिक करके देखिएगा कि हाँ पीडीएफ सही है। उसके बाद सेंड टू फैकल्टी कर दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से लॉग आउट कर देना है। बस यही प्रोसेस है आपके एग्ज़ाम के लिए। इसके बाद भी आपको कोई दिक्कत हो रही है तो यहीं पे कॉलेज के वेबसाइट में आप देख सकते हैं, यहीं पर आपको डाला हुआ है डायरेक्टली कि स्टूडेंट जो नोटिस निकला हुआ है अभी, नोटिस यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें क्लियरली टाइम टेबल जितने भी डाला हुआ है, guidelines for student on online examination वो दिया हुआ है। अब डायरेक्टली आप उससे क्लिक करके फिर देख सकते हैं नोटिफिकेशन क्या है। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर देखने में दिक्कत हो रहा होगा वोकेशनल के लिए, तो वोकेशनल के लिए यहाँ पे डाला हुआ है। यहाँ पर जैसे ये रेड कलर का जा रहा है, इसमें आपको वोकेशनल के लिए डाला हुआ है वोकेशनल। तो इसमें आप देखिए रजिस्ट्रेशन, वोकेशनल का रजिस्ट्रेशन कहाँ से मिलता है आपको, रजिस्ट्रेशन स्लिप तो वहाँ मिल नहीं रहा है वोकेशनल के लिए, तो आपको रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ से मिलेगा, यहाँ से मिलेगा। आप इसमें क्लिक कीजिएगा, आपका जो डिपार्टमेंट है जैसे बीबीए है या बीसीए है या बायोटेक है, आप यहाँ से क्लिक कीजिएगा, आपका रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर दिखा देगा। और वहीं नॉन वोकेशनल के लिए क्या है, आपको चांसलर पोर्टल में अपलोड कर दिया गया है। आ, वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़रूर बताएं। वीडियो में दिक्कत हो रही है तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है, आप उसमें आप मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं कि क्या दिक्कत हो रही है, आप हमको डायरेक्टली बता सकते हैं। और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आगे भी मैं आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।